हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त भूपेंद्र राजपूत और आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, मेरी आज की वीडियो होने वाली है बड़ा देव कमरुनाग जी की कहानी के ऊपर। मैं आशा करता हूं कि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे और देखने के बाद इस वीडियो को शेयर ज़रूर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें ना करें, पर इस वीडियो को हमने लाइक और शेयर ज़रूर करना है दोस्तों। तो चलिए चलते हैं कहानी की तरफ। kamrunag की झील दोस्तों तीन हज़ार तीन सौ चौंतीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। धौलाधार रेंज और बाला घाटी का दृश्य उस स्थान की सुंदरता को जोड़ता है जहां बड़ा देव कमरुनाग जी की झील है। मंदिर देवदार के जंगलों से घिरा हुआ है। परंपरा के अनुसार kamrunag महाभारत का राजा रत्नाक्ष और पांडवों पांडवों ने इनकी पूजा की थी। देव kamrunag द्वारा उनकी इच्छाओं की पूर्ति पर भक्तों द्वारा झील में सोने, चांदी और सिक्कों की पेशकश करने की परंपरा बहुत पुरानी है। झील के तल पर स्थित अन्य धातु, सोना, चांदी और सिक्कों की मात्रा का आंकलन करना संभव नहीं है। प्रकृति प्रेमियों के लिए kamrunag की यात्रा स्वर्ग की यात्रा है। आज के समय में यहाँ पर पहुँचना बहुत ही आसान हो गया दोस्तों। पहले जो इस स्थान तक पहुँचने के लिए हमें पाँच से छः घंटे तक का सफ़र पैदल तय करना पड़ता था, लेकिन आज के समय में ऐसा नहीं है। सड़क की सुविधा यहाँ पर हो चुकी है। आप यहाँ पर सड़क के माध्यम से बहुत ही आसानी से पहुँच सकते हैं। दोस्तों, अगर हम नाग पूजा की बात करें तो नाग पूजा का विधान हमारे धार्मिक ग्रंथों में भी मिलता है और पहाड़ी क्षेत्रों में भी इसे उत्सव के रूप में मनाया जाता है। मंडी जिले के कमराहा नामक स्थान पर घने जंगलों से घिरी पहाड़ी का नाम kamrunag है। पुरातत्व वैज्ञानिकों के अनुसार इस झील में नजर आने वाला खजाना महाभारत काल का है। इस झील के किनारे kamrunag devta का भी मंदिर है, जहां जुलाई के महीने में सरनौली मेले का आयोजन किया जाता है तथा इस दौरान देवता की विशेष पूजा अर्चना भी की जाती है। दोस्तों, मान्यता है कि kamrunag झील में सोना, चांदी और रुपए पैसे चढ़ाने की परंपरा सदियों पुरानी है। श्रद्धालु यहाँ अपनी मुरादें पूरी होने के बाद अपनी इच्छा के अनुसार चढ़ावा चढ़ाते हैं। यह झील समुद्र तल से नौ हज़ार फीट की ऊंचाई पर स्थित है दोस्तों, और इस झील में अरबों का खजाना है। लेकिन अगर हम इसकी सुरक्षा की बात करें तो इसकी सुरक्षा की ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है। मान्यता है कि इसकी रक्षा स्वयं बड़ा देव कमरुनाग जी करते हैं। दोस्तों, हालांकि देवता के प्रति अटूट आस्था होने की वजह से कोई ऐसा सोच भी नहीं सकता लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्होंने प्रयास किया देवता के खजाने को चुराने का, लेकिन वह हर बार इस प्रयास में असफल रहे। कहा जाता है कि एक बार एक आदमी ने झील से खजाने के चुराने का प्रयास किया। उसके लिए उसने झील के मुहाने पर छेद करके सारा पानी निकालने का प्रयास किया और कहा जाता है कि इस प्रयास में उसकी जान भी चली गई। इसके अलावा एक कहानी और है। एक चोर ने झील से खजाने की चोरी का प्रयास किया, बाद में वह पकड़ा गया। कहा जाता है कि इस घटना के बाद उसकी आंखें पूर्ण रूप से खराब हो गई। पौराणिक मान्यता यह भी है कि झील में पड़ा खजाना पांडवों की संपत्ति है, जिसे उन्होंने kamrunag devta को समर्पित कर दिया था। दोस्तों, कहा जाता है कि मंडी में एक अंग्रेज अधिकारी ने सोचा कि झील में फेंके जाने वाले खजाने का प्रयोग राजस्व की जरूरतों को पूरा करने के लिए किया जा सकता है। कई लोगों ने उसे समझाने का बहुत प्रयत्न किया, लेकिन वह नहीं माना। उसने इसके लिए स्थानीय राजा से भी राज्य की तरक्की की बात करके झील से खजाने को निकालने के लिए मना लिया। कहा जाता है कि जैसे ही वह kamrunag के लिए रवाना हुआ तो रास्ते में बहुत जोर की बारिश हुई, जिसके चलते उस अंग्रेज अधिकारी को रास्ते में ही रुकना पड़ा। बताया जाता है कि अपने निवास के दौरान उसने स्थानीय फल खाया, जिसे खाने के बाद उसकी तबीयत बिगड़ गई। उसके बाद उसकी तबीयत में लगातार गिरावट होती रही। हार कर अंग्रेज वापस इंग्लैंड चला गया। तो दोस्तों, अगर हम kamrunag devta के नाम की बात करें तो इसके पीछे भी एक कहानी जुड़ी हुई है, वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार महाभारत का युद्ध जीतने के बाद पांडव रत्नेक्ष को एक पिटारी में लेकर हिमालय की ओर जा रहे थे। जब वह नलसर पहुंचे तो उन्हें एक आवाज सुनाई दी। उसने उनसे पिटारी को एकांत जगह में ले जाने को कहा। उसके बाद पांडव उस पिटारे को लेके कमरू घाटी लेकर गए। वहां एक भेड़ पालक को देखकर राजा रत्नेक्ष इतना प्रभावित हुए कि उन्होंने वहीं रुकने का मन बना लिया। रत्नेक्ष के kamrunag रुकने के पीछे यह भी कथा है कि वह उसी क्षेत्र में जन्मा था। उसने पांडवों और उस भेड़ चालक को बताया कि त्रेता युग में उसका जन्म इसी स्थान पर हुआ था। उसे जन्म देने वाली नारी नागों की पूजा करती थी। उसने उसके गर्भ से नौ पुत्रों के साथ जन्म लिया था। रत्नाक्ष ने बताया कि उनकी मां उन्हें एक पिटारे में रखती थी, लेकिन एक दिन उनके घर आई एक अतिथि महिला के हाथ यह पिटारा गिर गया और सभी सांप के बच्चे आग में गिर गए। लेकिन रत्नाक्ष अपनी जान बचाने के प्रयास में झील के किनारे छुप गए। बाद में उनकी माता ने उन्हें ढूंढ निकाला और उनका नाम kamrunag रख दिया। उन्होंने बताया कि वही उस जन्म में राजा रत्नाक्ष के रूप में जन्मे। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको बड़ा देव कमरुनाग जी के ऊपर ये मेरी कहानी अच्छी लगी होगी। तो इस कहानी को जरूर शेयर करना दोस्तों। जय बड़ा देव कमरुनाग की जय।